Welcome back guys. तो RRB NTPC बेस्ड सीरीज के इस दौर के अगले सीरीज में हम लोग यहाँ पर उपस्थित हो चुके हैं। तो आपको आपके अपने YouTube channel Vidya Vihar competition classes के चैनल पर एक बार फिर से नमस्कार करता हूँ। तो मैं vijay sir आज आप लोगों को RRB NTPC के एक नए और बेहतरीन जो यहाँ पर सीरीज है उसमें लिए चलता हूँ। तो आज काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का यहाँ पर सिलेक्शन किया गया है और उम्मीद है इस क्वेश्चन से आप लोगों को आने वाले RRB NTPC एग्जाम्स में बेहद ही फ़ायदा मिलेगा। और इसके साथ ही आज जो हम सवाल को सॉल्व करेंगे वो भी आपके no formula no trick only logic के द्वारा सिद्ध करेंगे। तो यहाँ पर चलते हैं, बेहद ही एक बेहतरीन सीरीज में बढ़ते हैं आज के इस सीरीज को लेकर। तो यहाँ पर आज आपके सीरीज का जो पहला सवाल है वो आपके सवाल डाटा से रिलेटेड है। तो यहाँ पर आपने देख रखा है कि आपके स्क्रीन पर एक डाटा दी गई है और फिर इस डाटा से रिलेटेड आपको यहाँ पर कुछ सवाल दिए गए हैं जिनको कि आप सभी को इन सवालों के जवाब इस डाटा के अकॉर्डिंग आप लोगों को देनी है। तो आइए सबसे पहले हम लोग इस डाटा को पूरी तरह से पढ़कर जानकारी प्राप्त करें। एक ज़िले में चार निर्वाचन क्षेत्र हैं। कितने हैं? चार निर्वाचन क्षेत्र हैं। चार राजनीतिक पार्टियां अपने अपने उम्मीदवारों को रखी हैं। चार राजनीतिक पार्टियां यहाँ पर party one, party two, party three और पार्टी फोर के रूप में यहाँ पर इंडिकेट है। और प्रत्येक पार्टी द्वारा प्राप्त वोटों की संख्या हजारों में दी गई है। तो ये जो आपके दिख रहे हैं 180 का मतलब यहाँ पर एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी हज़ार हो रही है, क्योंकि ये आपको सवाल में ही कहा जा रहा है कि जो वोटों की संख्या है वो हज़ार में दी गई है। और ये जो यहाँ पर निर्वाचन क्षेत्र है वो है पूर्व, दक्षिण, उत्तर और पश्चिम, ये चार निर्वाचन क्षेत्र हो गए। तो आइए सबसे पहले हम इस सवाल को पहले पढ़ें। तो सबसे पहला सवाल यहाँ पर है, कौन सी पार्टी जिले में एक से अधिक क्षेत्र में जीती है? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे सबसे ज-, क्योंकि जीत, जीती है मतलब ज़्यादा ज़्यादा वोट प्राप्त किए होंगे। तो हम यहाँ पर अगर सभी पार्टियों पर ध्यान दें तो हमें पार्टी फोर में जो सौ के आंकड़े ज़्यादा दिख रहे हैं, तो पहले हम इस पर विचार करते हैं। तो यहाँ हमने देखा कि जो पार्टी फोर है वो आपके दक्षिण में जीत चुकी है और ये उत्तर में, क्योंकि उत्तर में तो ये हार चुकी है क्योंकि यहाँ पर दो सौ पचहत्तर है। और फिर अगर पश्चिम में देखा जाए तो यहाँ भी ये पार्टी जीत चुकी है। इसका मतलब पार्टी फोर जो है वो आपके यहाँ पर पार्टी फोर हो जाएंगे। सही जवाब। कौन सी पार्टी जिले में एक से अधिक क्षेत्र में जीती है तो वो आपके हैं पार्टी फोर।
अब जो अगला सवाल यहाँ पर है कि पार्टी फोर दक्षिण क्षेत्र ने नज़दीक ऊंची पार्टी से कितने अधिक वोटों से जीत दर्ज की है। तो पार्टी फोर का हम यहाँ पर जो दक्षिण में स्टेटस देखने जा रहे हैं, तो पार्टी फोर का हमने दक्षिण में स्टेटस क्या देखा, दक्षिण में इन्होंने दो सौ दस हज़ार वोट प्राप्त किए हैं और इसके नज़दीकी जो है प्रतिद्वंदी वो है एक सौ आठ हज़ार वाले। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो अपने नज़दीकी से ये एक सौ दो हज़ार यानी कि one point zero two lakh vote से यहाँ पर जीते हैं। तो आपके यहाँ पर अगर हम देखें तो आपके यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी 1.02 लाख इतने वोटों से दर्ज किए अपने नज़दीकी ऊंची पार्टी से। तो इसके बाद हम बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। कौन सी पार्टी ने पूरे ज़िले में सबसे अधिक वोट प्राप्त किए हैं? तो यानी कि यहाँ पर आपको ये चीज़ बतानी है कि पूरे ज़िले में सबसे अधिक वोट किस पार्टी ने प्राप्त किए हैं। तो पूरे ज़िले से अगर मिलाकर देखी जाए तो अगर हम यहाँ पर जो सबसे ऊंचे ऊंचे आंकड़े जो हैं वो आपके किस किस पार्टी के मिलते हैं, तो ज़्यादातर हमें पार्टी फोर के जो आंकड़े हैं इसे अगर हम देखते हैं तो ये पार्टी के टोटल कितने होते हैं। और यहाँ पर इस तरह से अगर देखी जाए तो दो चार छः और लगभग इसके सात सौ हज़ार वोट आ रहे हैं। और अगर पार्टी यहाँ पर थ्री की देखी जाए तो सौ दो सौ यहाँ दो सौ, तो कुल मिलाकर पार्टी फोर की ही यहाँ पर हमें वोटों की संख्या सबसे ज़्यादा लग रही है। तो इसका मतलब यहाँ पर चूँकि यहाँ पर आप अगर अधिक समय व्यतीत करेंगे तो फिर आपको समय की भी प्रॉब्लम होगी, इसलिए आपको तुरंत डिसीजन करना है कि कौन सी पार्टी ने पूरे ज़िले में सबसे अधिक वोट प्राप्त किए। तो पार्टी फोर ने पूरे ज़िले में सबसे अधिक वोट प्राप्त किए हैं। तो बढ़ते हैं अगले सवाल में, और इसका अगला सवाल है किस चुनाव क्षेत्र में सबसे अधिक वोट पड़े हैं। तो अब यहाँ पर बात हो रही है चुनाव क्षेत्र की, किस चुनाव क्षेत्र में सबसे अधिक वोट पड़े हैं। तो आइए यहाँ पर फिर से एक बार डाटा पर नज़र डालें। तो अगर हम यहाँ पर चुनाव क्षेत्र, सभी चुनाव क्षेत्र पर गौर करें तो आपके जो उत्तर जो चुनाव क्षेत्र हैं इसमें आपके 275 और 225 यानी कि आपके यहाँ 500 हज़ार वोट तो यहाँ पर ही हो जाते हैं। बाकी अगर किसी भी आप क्षेत्र में जाते हैं तो आपको इतनी वोट नज़र नहीं आती है। तो इसका मतलब है कि उत्तर क्षेत्र में आपके जो हैं सबसे ज़्यादा जो वोट पड़े हैं वो आपके उत्तर क्षेत्र में पड़े हैं। तो उम्मीद है आप लोग अच्छी तरह से इसे समझ समझ चुके होंगे। तो जो डाटा के क्वेश्चन को सॉल्व करने का जो तरीका होता है वो इसी तरह होता है कि हमें थोड़ी सी अपनी कॉमन सेंस की यूज करनी पड़ती है। अगर हम पूरी तरह सभी को जोड़ घटा करने लगे तो काफ़ी ज़्यादा समय भी लग जाएगा और हमें जल्दी से उत्तर भी नहीं मिलेगी। तो बढ़ते हैं अब अगले सवाल की ओर। यहाँ पर यहाँ पर आपके स्क्रीन पर जो सवाल आप इस समय देख रहे हैं, जी और एच एक कार्य को 30 दिन में कर सकते हैं। यदि एच अकेला इसे 50 दिनों में कर सकता है तो जी अकेला इसे कितने दिनों में कर सकता है। तो आइए अब यहाँ पर हम इस सवाल को सॉल्व करें। तो सबसे पहले आपने देखा कि जी और एच मिलकर कार्य को 30 दिन में समाप्त करते हैं, यानी कि जी प्लस एच ये कार्य को कितने दिन में समाप्त कर रहे हैं, 30 दिन में। और एच अकेला कितने दिन में कर रहा है, एच अकेला इसे 50 दिनों में कर रहा है। तो यहाँ पर अगर देखी जाए जी अकेले की निकालनी है तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करते हैं, एक ऐसा काम लेते हैं, मानकर चलो अगर 150 काम है तो 150 काम है तो जी और एच तीस पंचे डेढ़ सौ, जी और एच मिलकर पाँच काम डेली कर रहे हैं। और अगर हम एच की बात करें तो पचास तिया डेढ़ सौ, यानी कि जो एच है वो अकेले तीन काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखी जाए जी और एच रहने से पाँच काम हो रहा है, एच अकेले तीन काम कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये जी जो है ये अकेले दो काम कर रहा होगा। तो अब अगर 150 काम अकेले जी को दे दिया जाए तो ये दो काम डेली करेगा, तो इससे टोटल कितने दिन लग जाएंगे, पचहत्तर दिन लग जाएंगे। तो ऑप्शन ए आपके लिए है बिल्कुल सही जवाब, यानी कि जी अकेले इस काम को पचहत्तर दिन में कर पाएगा। तो बढ़ तो आइए अब यहाँ पर अगले सवाल को सबसे पहले पढ़ें। दो प्रकार के चावल ए और बी जिनके दाम क्रमशः दो सौ दस रुपये और दो सौ अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम है, तीन अनुपात चार के अनुपात में मिश्रित किया गया, यानी ए और बी चावल को तीन अनुपात चार में मिला दिया गया और मिश्रित किस्म को दो सौ साठ रुपये प्रति किलोग्राम के भाव से बेचा गया, तो प्रतिशत लाभ क्या होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले देखी जाए तो यहाँ पर मिश्रण को जो दो सौ साठ रुपये में तो बेचा जा रहा है, पर मिश्रण की जो कीमत है सीपी वो तो हमें मालूम नहीं है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें इस मिश्रण की जो सीपी है वो हमें निकालनी होगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो आपके पहले किस्म की जो चावल है यानी कि ए, वो आपके कितने रुपए किलो की है, चावल ए आपकी हो जाती है दो सौ दस रुपये किलो, और जो दूसरे किस्म की चावल बी है वो आपके कितने हैं, दो सौ अस्सी रुपये किलो की। लेकिन जो आपके मिश्रण यानी सी की जो आपकी यहाँ पर कीमत है वो तो आपको मालूम यहाँ पर नहीं है। तो यहाँ पर अब सबसे पहले हमें सी की कीमत निकालनी होगी। तो अगर हम जानते हैं कि जो अनुपात होती है वो होती है बी माइनस सी बट्टे सी माइनस ए, तो बी माइनस सी बट्टे सी माइनस ए यानी ए और बी को जो हम लोग अनुपात में मिलाते हैं तो उसे हम लोग बी माइनस सी बट्टे सी माइनस ए से फाइंड करते हैं। तो यहाँ पर बी माइनस सी बट्टे सी माइनस ए की वैल्यू तीन अनुपात चार दी गई है। तो यहाँ पर अगर हम बी की वैल्यू देखें तो बी की वैल्यू आपकी हो जाएगी टू एट्टी माइनस सी की वैल्यू एक्स, फिर सी की वैल्यू एक्स माइनस ए की value two hundred ten equal to आपके हो गए थ्री बाई फोर। तो इसे अब हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे। तो जब यहाँ पर दो सौ अस्सी इंटू फोर करेंगे तो ग्यारह सौ बीस minus four x equal to three x minus छः छः सौ तीस। तो अब यहाँ पर अगर हम x x को एक साइड कर लें तो आपके हो जाएंगे three x plus four x equal to आपके ग्यारह सौ बीस में छः सौ तीस हो जाएंगे प्लस, तो आपके हो जाएंगे सत्रह सौ पचास, यानी कि सेवन एक्स इक्वल टू सत्रह सौ पचास। तो x आपके हो गए सात से इसे हमने कटा दिया, दो सौ पचास हो गए, x की वैल्यू दो सौ पचास। तो यहाँ पर जो आपके मिश्रण की कीमत दो सौ पचास हो गई और हमने उसे यहाँ पर किस रेट में बेचा है, तो हमने वहाँ पर इसे दो सौ साठ रुपये के रेट में बेचा है। तो अगर यहाँ पर दो सौ साठ रुपये के रेट में हमने बेचा तो दस रुपये की यहाँ पर प्रॉफिट हो गई, तो दस बट्टे दो सौ पचास। तो इसको परसेंटेज में बनाने के लिए हंड्रेड से गुना कर देंगे तो जीरो जीरो कट गई, पच्चीस चौके सौ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपको यहाँ पर चार परसेंट की हो जाती है बेनिफिट। यानी कि यहाँ पर इस मिश्रण को दो सौ साठ रुपये किलो बेचने पर चार परसेंट की आपको फ़ायदा होती है। तो बढ़ते हैं अब अगले सवाल की ओर। यहाँ पर आपको इसमें चतुर्थानुपात पूछी जा रही है। तो हमने यहाँ पर आपको बताया था जब भी इस तरह के सवाल हो ए बी सी और डी, तो आपको यहाँ पर ए बट्टे बी बराबर करनी है सी बट्टे डी। तो यहाँ आपने देखी कि ए बी सी डी, तो ए की वैल्यू चौदह और बी की वैल्यू छः, तो जो आपके सी है, सी की वैल्यू यहाँ पर ट्वेंटी एट है, तो डी की वैल्यू निकालनी है तो डी की वैल्यू हम लोग एक्स मान लेंगे, तो चौदह दूनी अट्ठाईस, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने से x equal to आपके हो जाएंगे ट्वेल्व, यानी कि x की जो वैल्यू है वो आपके लिए हो जाएगी बारह। तो चतुर्थानुपात है बारह। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। तो find the H C F of one forty three seventy seven and X one twenty one, यानी कि एक सौ तैंतालीस, सतहत्तर और एक सौ इक्कीस के आपको एच सी एफ ज्ञात करने हैं। तो एच सी एफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, वह सबसे बड़ी संख्या जिससे कि ये तीनों संख्या कट जाए। तो ये यहाँ पर ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपके यहाँ पर सीधे तौर पे दिख रही है कि इलेवन से ये सभी संख्या कट जाती है, तो इसलिए इसके एच सी एफ जो होंगे वो इलेवन हो जाएंगे। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। यहाँ पर तो आपसे यहाँ पर जो पी क्यू आर की रेशियो दी गई है एंड क्यू की वैल्यू दी गई है, तो आपसे पी माइनस आर की वैल्यू क्या है वो निकालनी है। तो सबसे पहले हम लोग रेशियो को सबसे पहले सरल रेशियो बनाएंगे। तो हमने यहाँ पर देखा बच्चों one by three ratio two by three और वन बाई फोर। तो जब भी हम लोग इस रेशियो को सरल रेशियो बनाएंगे तो नीचे के हर में जितने भी संख्या होते हैं उनके एलसीएम को हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो नीचे तीन तीन चार की अगर एलसीएम देखी जाए तो हो जाएगी बारह, तो बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन चौके बारह, इसी तरह आपके तीन चौके बारह तो चार दूनी आठ और चार तिया बारह तो यहाँ पर तीन हो गए। तो यहाँ पर जो रेशियो सरल रेशियो हो जाएगी वो चार अनुपात आठ अनुपात तीन। तो ये हो गया आपके पी क्यू आर, यानी कि यहाँ पर जो क्यू है वो छप्पन है और क्यू की रेशियो आठ है। तो अगर आठ की वैल्यू यहाँ पर आपको छप्पन दी गई है, यानी कि इससे सात गुना ज़्यादा, तो पी माइनस आर, तो पी माइनस आर यहाँ पर वन हो जाएंगे, तो वन की वैल्यू आपकी हो जाएगी सेवन, तो आपके सेवन हो गए आंसर। आठ की सात गुना ज़्यादा छप्पन, तो एक की सात गुना सात हो जाएगी। तो बेहद ही आसान सवाल था और इसने हमें बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व कर दिया। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर आपसे कहा जा रहा है निम्न आंकड़ों का बहुलक ज्ञात करना है। तो आप जानते हैं कि बहुलक आंकड़ों का वह जो मान होता है जो बार बार आता है, यानी सबसे अधिक बार आता है। तो यहाँ पर अगर देखी जाए तो सेवेंटी सेवेंटी सेवेंटी, यहाँ पे जो सेवेंटी है वो सबसे अधिक यानी तीन बार आ चुके हैं, तो इसलिए यहाँ पर आंकड़ों का जो बहुलक है वो हो जाएंगे सेवेंटी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पर आपको X ratio three by seven और वहाँ पर आपको दिए गए हैं seven by nine ratio five by nine. इसमें x की आप लोगों को वैल्यू फाइंड करनी है। तो यहाँ पर जब भी आपके पास इस तरह की कोई भी संख्या हो x is to three by seven proportion seven by nine is to five by nine, तो जब भी आपने यहाँ पर देखा कि अगर ए अनुपात बी बराबर होती है सी अनुपात डी, तो हम लोग इसे ए बट्टे बी बराबर सी बट्टे डी लिखते हैं। तो यहाँ पर आपकी जो ए डी होती है, ए डी बराबर हो जाती है बी सी। तो इस हिसाब से आपको ए डी, तो ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे और इक्वल टू हो जाएंगे बी सी, तो ये और ये मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो यहाँ पर इस रूल से अगर आप देखेंगे तो x इंटू यानी ए डी, तो ए और डी आपके ये हो गए और बी सी यानी कि आपके three by seven into seven by nine, तो यहाँ से हमने देखी सेवन सेवन यहाँ पर आपके कट गए, यहाँ से आपके नाइन नाइन कट गए, तो x इक्वल टू इस तरफ आपके बच गए तीन और इस तरफ आपके हो गए पाँच, तो तीन बट्टे पाँच यानी कि ऑप्शन सी आपके हो गए बिल्कुल सही जवाब। तो उम्मीद है तो यहाँ पर हमने ये जो चीज़ बताई आप लोगों को, ये एक लॉजिक थी जिस लॉजिक पर आपको इस तरह से सेट करनी थी। जब भी आपको ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात डी हो तो ए डी बराबर बी सी, इसे आपको हमेशा याद रखनी है। तो आप इसके तौर पर फटाफट किसी भी तरह के भिन्न का आंसर निकाल सकते हो। तो आज के अगले सवाल में आते हैं, यहाँ पर कोई धनराशि आठ प्रतिशत प्रति वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की जाती है, चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की जा रही है, तो पहले वर्ष ब्याज बहत्तर रुपया हो गया, तो दूसरे वर्ष का ब्याज प्राप्त करो। तो आपने देखी कि जो आपके पहले वर्ष की जो सी आई है वो बहत्तर रुपये है, तो दूसरे वर्ष आपको इस जो ब्याज है उसकी भी ब्याज देनी पड़ेगी। तो बहत्तर का आपको जो एट परसेंट है वो आपको जोड़ कर देनी पड़ेगी। तो बहत्तर का एट परसेंट आपके लिए एट बाई हंड्रेड, तो यहाँ पर आपके हो जाएंगे आठ दूनी सोलह के छः और एक दस छप्पन एक संतावन, यानी कि फाइव पॉइंट सेवन सिक्स रुपये अधिक, तो बहत्तर पाँच सतहत्तर पॉइंट सेवन सिक्स यानी ऑप्शन सी। अगर आप पहले वर्ष आठ परसेंट पर बहत्तर रुपये ब्याज दे रहे हो तो दूसरे वर्ष बहत्तर के आठ परसेंट यानी पाँच पॉइंट छिहत्तर जोड़कर आपको देनी होगी, यानी सतहत्तर पॉइंट छिहत्तर। तो बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर जो सवाल दी गई है, डी एक कार्य को अठारह दिन में कर सकता है और ई उसी कार्य के कार्य को आधे समय में कर सकता है। दोनों एक साथ कार्य करें तो वे कार्य समाप्त करने में कितना समय लेंगे। तो यहाँ पर आपने देखा कि डी जो है वो कार्य को कितने दिनों में कर सकता है, अठारह दिनों में, और ई जो है उसी काम को कितने दिनों में कर सकता है, आधे समय में, यानी कि नौ दिन में कर सकता है। और दोनों एक साथ काम करें तो मान लो अगर यहाँ पर टोटल काम अठारह होगी तो डी डेली एक काम कर सकता है और ई डेली दो काम कर सकता है। तो यहाँ पर दोनों मिलकर जब काम करेंगे डी प्लस ई, तो एक दिन में आपके दो एक तीन काम होंगे। तो जब तीन काम होंगे तो अठारह काम, तीन काम डेली के हिसाब से तीन छः के अठारह, यानी कि काम समाप्त करने में कितना समय लगेंगे, छः दिन लगेंगे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किसी राशि पर आठ प्रतिशत प्रतिवार्षिक दर से आठ वर्ष का साधारण ब्याज सोलह हजार है, उसी राशि पर इस दर के एक चौथाई दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज सी आई ज्ञात करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको साधारण ब्याज आठ वर्ष की सोलह हजार दी गई है, यानी कि अगर आपने यहाँ पर देखी कि जो रेट है आपके यहाँ पर रेट कितनी परसेंट दी गई है, आठ परसेंट, और यहाँ पर कितने समय के लिए दिया गया, आठ वर्ष के लिए। तो अगर आठ वर्ष हम लोग आठ परसेंट के हिसाब से दें तो टोटली हमने कितने परसेंट ब्याज दिए, चौंसठ परसेंट ब्याज दिए। तो ये जो आपके चौंसठ परसेंट हो गए वो आपके कितने हो गए, चौंसठ परसेंट आपके सोलह हज़ार हो गए, क्योंकि हमें तो सिर्फ ब्याज से मतलब है। तो चौंसठ परसेंट अगर सोलह हज़ार होता है तो हम इसे कटा ले, सोलह चौके चौंसठ, सोलह से ये कट गए आपके एक हज़ार बार में।
चार से हमने इसे कटा दिया तो चार से ये कट गए 250 बार में, यानी कि जो एक परसेंट की वैल्यू है वो 250 है। तो यानी कि ये जो धन हो गए हंड्रेड परसेंट आपके हो गए पच्चीस हज़ार। यानी कि अगर P यहाँ पर मूलधन जो है वो पच्चीस हज़ार है। अब यहाँ पर आपसे उसी राशि पर इस दर के एक चौथाई से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है। तो यहाँ पर एक चौथाई दर यानी कि जो नया रेट होगा वो आर आपके लिए हो जाएगा आठ का एक चौथाई यानी कि दो परसेंट। तो दो परसेंट की दर से अगर हमने दो साल पैसे रखे तो दो परसेंट बराबर आपके कितने हो जाते हैं, एक बट्टे पचास हो जाएंगे। तो अगर हम यहाँ पर पचास रुपये रखेंगे तो ये अगले साल इक्यावन हो जाएंगे। इसी प्रकार फिर से अगर पचास रखेंगे तो ये अगले साल आपके इक्यावन हो जाएंगे। तो हमने यहाँ पर देखा कि अगर हमने यहाँ पर पच्चीस सौ रुपये रखा तो इस पच्चीस सौ रुपये के आपके यहाँ पर दो हज़ार छः सौ एक रुपये हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपके पच्चीस सौ नहीं होकर पच्चीस हज़ार है, यानी कि दस गुना ज़्यादा। तो अगर यहाँ पर हमने इसे दस गुना ज़्यादा किया तो इसे दस गुना ज़्यादा करेंगे तो छब्बीस हज़ार दस, यानी कि आपको जो ब्याज है वो आपको एक हज़ार दस रुपये आप। अब यहाँ पर आपका जो अगला सवाल है, सात मीटर त्रिज्या के वृत्ताकार भूमि है। एक भूमि जो वृत्ताकार है उसकी त्रिज्या आपकी है सात मीटर। इसके चारों ओर तीन पॉइंट पाँच मीटर चौड़ा मार्ग है। ये एक मार्ग है जिस मार्ग की ये जो आपकी चौड़ाई है वो आपकी चौड़ाई जो है वो आपकी है तीन पॉइंट पाँच मीटर। तो अगर हम इस बड़ी आर को यहाँ से बड़ी आर देखी जाए तो आर बराबर आपके हो जाएंगे seven plus three point five equal to आपके हो जाएंगे टेन पॉइंट फाइव मीटर।
और आपके जो छोटी आर हो जाएगी वो अंदर की यानी सेवन हो जाएगी। तो बड़ी आर टेन पॉइंट फाइव और छोटी आर सेवन, तो मार्ग का क्षेत्रफल इस तरह की जब भी होती है तो ये एक वलय बन जाती है। तो इस वलय का जो क्षेत्रफल होता है वो पाई बड़ी आर स्क्वायर माइनस छोटी आर स्क्वायर के बराबर हो जाता है। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो पाई की वैल्यू है वो बाईस बट्टे सात हो जाएगी और आपके यहाँ पर बड़ी आर टेन पॉइंट फाइव की स्क्वायर माइनस छोटी आर आपके सेवन की स्क्वायर। तो आप यहाँ पर जब इसे फाइंड करोगे तो बाईस बट्टे सात इसे A square minus B square पर सॉल्व कर देंगे तो एक बार आपके हो जाएंगे सेवनटीन पॉइंट फाइव और एक बार आपके हो जाएंगे थ्री पॉइंट फाइव। तो यहाँ से हम इसे कटा लेंगे तो सात से ये कट गए आपके जीरो पॉइंट फाइव बार में। तो यहाँ से अगर आप इसे, अगर इसकी पॉइंट हम यहाँ से उड़ा दें तो यहाँ से आपकी दस आ जाती है, यहाँ से अगर पॉइंट उड़ा दे तो यहाँ भी दस आ जाएगी। तो ये आपके पाँच दूनी दस, ये आपके कट गए दो से ग्यारह बार में, ये पाँच दूनी दस, ये पाँच से आपके कट गए पाँच तिया पंद्रह, अब पच्चीस पच्चीस पैंतीस बार में, तो पैंतीस गुना ग्यारह यानी कि तीन सौ पचासी बट्टे आपके हो गए दो। तो यहाँ पर आपके हो जाएंगे एक सौ बिरानवे पॉइंट फाइव स्क्वायर मीटर। ये हो गया आपके रास्ते का यानी मार्ग का क्षेत्रफल। तो बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। यहाँ पर अब अगला जो सवाल है आपका यहाँ पर, if tan theta equal to one by root five then cosec square theta बराबर व्हाट। तो यहाँ पर आपको टेन थीटा की वैल्यू दी गई है और आपसे यहाँ पर कॉसेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालनी है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले जानते हैं कि कॉसेक स्क्वायर जो कॉसेक स्क्वायर थीटा होती है तो कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर होती है one plus cot square theta. तो यहाँ पर आपको कॉसेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू फाइंड करनी है। तो कॉट की वैल्यू मालूम नहीं है पर tan theta one by root five है, तो टेन की अपोजिट हो जाएगी कॉट। तो यहाँ पर जो कॉट थीटा है उसकी वैल्यू हो जाएगी रूट फाइव, तो यहाँ पर आपके हो जाएंगे रूट फाइव के स्क्वायर, तो वन प्लस रूट फाइव की स्क्वायर फाइव, तो five plus one equal to six हो गए आपके आंसर।
तो उम्मीद है कि आप लोग इसे अच्छे से समझ पाए होंगे। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर आपको यहाँ पर एक सिंप्लीफिकेशन की क्वेश्चन दी गई है, जो आपके यहाँ पर ये समीकरण दी गई है। अब इस समीकरण को हमें सॉल्व करके हमें इसकी सरल वैल्यू प्राप्त करनी है। तो आइए यहाँ पर हम लोग इससे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले आपने यहाँ पर देखी वन डिवाइड और ये आपके जो पहले आपकी दी हुई है P square by P plus six और फिर आपके प्लस यहाँ पर दी गई है six P by P plus six. ये आपके हो गए क्वेश्चन। जब आप यहाँ पर आप यहाँ देख रहे हो कि दोनों के हर में p plus six है, तो अगर हम यहाँ पर इसकी एलसीएम कर ले तो आपके लिए हो जाएगी p plus six, तो आपके अंश में आ जाएंगे p square plus six P. तो जब आप यहाँ पर p common कर लोगे तो p plus six और फिर आपके नीचे भी हो गए p plus six, तो p plus six p plus six आपके यहाँ पर कट गए, तो बराबर आपकी बच गई वन डिवाइड p। तो one divide p equal to one by p. तो ऑप्शन नंबर ए इस सवाल के हो गए सही जवाब। तो उम्मीद है कि आप लोगों ने इस सवाल को अच्छे ढंग से समझ समझा होगा। तो बढ़ते हैं आपके एक और क्वेश्चन की तरफ यहाँ पर। तो निम्न में कौन एक शांत दशमलव प्रसार है? तो यहाँ पर शांत दशमलव प्रसार जो होते हैं, शांत दशमलव प्रसार हम वैसे भिन्न को कहते हैं जिनमें कि भाग देने से दशमलव के बाद पूरा पूरा विभाज्य हो जाए। तो यहाँ पर इसे हम लोग आसानी से कैसे समझ सकते हैं, तो इसकी एक रूल होती है। हर एक जो आपकी भिन्न होती है वो पी बट्टे क्यू के रूप में होती है। तो यहाँ पर देखनी है कि जब भी आपकी क्यू यानी हर में दो की पावर हो या फिर पाँच की पावर हो या फिर दो और पाँच की पावर मिश्रित रूप से हो, जैसे कि चार तो दो पर पावर दो, आठ दो पर पावर तीन, पाँच पच्चीस, एक सौ पच्चीस, पाँच पर पावर चार छः सौ पच्चीस, या फिर दस यानी कि दो पर पावर एक, पाँच पर पावर एक, या फिर पचास, पाँच पर पावर दो, दो पर पावर एक। जैसे कि अगर हम पचास को यहाँ पर अगर हम इसको फैक्टर करें तो आपके पाँच गुना पाँच गुना दो, तो यहाँ आपको देखनी कि आपके इस फैक्टर में केवल पाँच, पाँच और दो ही हैं। तो अगर आपके हर में या तो केवल दो हो या तो केवल पाँच दिखे, चाहे वो जितनी बार भी हो, या फिर दो और पाँच दोनों दिखे, चाहे इनमें से किसी की भी संख्या कितनी भी बार हो, इससे कोई फर्क नहीं है। दो पाँच या केवल दो पाँच अगर हर में हो तो उसकी जो दशमलव प्रसार होगी वह शांत होगी। तो यहाँ पर अगर हम देख रहे हैं तो यहाँ पर आपके ऑप्शन नंबर बी के हर में पच्चीस है, जो कि पाँच पर पावर दो यानी पाँच की पावर है, तो इसलिए शांत दशमलव प्रसार किसका होगा, सत्रह बट्टे पच्चीस का होगा। तो हमें यहाँ आवश्यकता नहीं है कि हम इसे डिवाइड करने के बाद ही मालूम कर सकें। तो ये आपका शांत दशमलव को निकालने का एक तरीका है। अब आपके यहाँ पर अगला क्वेश्चन को यहाँ पर देखते हैं। Three root five, two root eight, four root six को घटते क्रम में लिखना है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जब भी आपको इस तरह से दी गई, जब तक हम इसे एक रूट के अंदर ना कर लें तो हमें ये समझ आनी मुश्किल है कि कौन सी संख्या इसमें बड़ी है। तो हम यहाँ पर इसके लिए गाइज जो भी रूट के बाहर जो चीज़ होती है मल्टीप्लिकेशन में, जब वो रूट में आती है तो आपके वो दो बार मल्टीप्लाई हो जाएंगे, क्योंकि जब भी आपके रूट में कोई संख्या दो बार गुणनखंड होती है तभी वो बाहर आती है। इसलिए यहाँ पर दो बार करने के बाद आपके तीन तिया नौ पचे इसकी वैल्यू रूट अंदर पैंतालीस हो जाएगी। उसी प्रकार से इसकी वैल्यू आठ चौके बत्तीस हो जाएगी और इसकी वैल्यू सोलह छाके छियानवे हो जाएगी। तो इस प्रकार यहाँ पर आपने देखा कि आपके जो सबसे बड़ी संख्या यहाँ पर है वो फोर रूट सिक्स है। तो यहाँ घटते क्रम में सजानी है, यानी कि घटते क्रम मीन्स बड़ी से छोटी। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जो सबसे बड़ी है वो आपके हो गई फोर रूट सिक्स, उसके बाद आपके जो उससे छोटी हो गई थ्री रूट फाइव और सबसे छोटी यहाँ पर है टू रूट एट। तो यहाँ पर आपको कौन सी ऑप्शन में दिख रही है? थ्री रूट फाइव, तो सबसे बड़ी यहाँ पर है four root six, three root five, two root eight. तो ऑप्शन नंबर सी आपके लिए है बिल्कुल सही जवाब। तो यहाँ पर अब आज आपके लिए ये इतने खास इम्पोर्टेंट सवाल थे, तो उम्मीद है कि ये सभी सवाल आप लोग अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। तो इन्हीं सारे क्वेश्चंस के सॉल्यूशन के साथ आज के RRB NTPC का सेट सॉल्यूशन यहीं पर समाप्त होता है। तो एक नए सेट्स के साथ हम लोग फिर से आपके बीच हाजिर होंगे। तब तक के लिए और एक ख़ास बात कि आपके इस VIDYA VIHAR COMPETITION चैनल को जो सबसे ज़्यादा आपको यहाँ पर लाइक भी करनी है और इसे सब्सक्राइब भी करना है इस चैनल को, और अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचाएँ ताकि इसका लाभ अन्य लोगों को भी मिल सके। तो इन्हीं शब्दों के साथ आज के लिए इतना ही। Good bye.